तो भगवान को पाने के लिए क्या करना होगा? जो संसार के पाने के लिए करते हो वही भगवान को पाने के लिए करना होगा। नहीं, संसार के पाने के लिए तो बहुत कुछ करना पड़ता है, फिर भी मिले ना मिले डाउट है। मान लो आपको एक घड़ा बनाना है, सुराही बनाना है, तो सुराही बनाने वाला चाहिए, कुम्हार, और सुराही बनाने का ज्ञान चाहिए, हाँ, और सुराही बनाने की इच्छा होनी चाहिए, हाँ, और सुराही बनाने का संकल्प करना चाहिए, हाँ, और सुराही बनाना प्रारंभ करना चाहिए, प्रैक्टिकल, हाँ, अब सुराही बनेगी। इतना सारा कार्यक्रम है। किसी भी चीज को पाने के लिए आपको उसकी नॉलेज हो, उसके लिए प्रयत्न करें, फिर भी सफलता मिले न मिले, दोनों बातें हो सकती हैं। आपको एक पुत्र चाहिए, शादी कीजिए, स्त्री आई, उसके साथ सहवास कीजिए, और दस साल हो गया पुत्र नहीं हुआ। चित्रकेतु राजा हुए हैं एक, उनके एक करोड़ स्त्री और एक को पुत्र नहीं हुआ। तो संसार में किसी लक्ष्य की प्राप्ति में श्योरिटी नहीं है। व्यापार करते हैं आप लोग, घाटा हो जाए, वो जमा पूंजी भी चली जाए, अथवा आप करोड़पति बन जाए, दोनों बातें हो सकती हैं। जीवन भी हो जाए, मरण भी हो जाए, जश भी हो जाए, अपजश भी हो जाए, हानि भी हो जाए, लाभ भी हो जाए, दोनों साइड है।
इतना प्रयत्न करने पर भी ध्यान दो, लेकिन भगवान के एरिया में इतना प्रयत्न भी नहीं करना। नंबर दो, लक्ष्य की प्राप्ति सेंट परसेंट श्योर, पक्का। क्या करना है? करना फरना कुछ नहीं है, यही तो कह रहा हूं। करना नहीं है, करना तो संसार को पाने के लिए पड़ता है, वहां करना नहीं है, वर्क नहीं है। फिर चिंतन, ध्यान, यानी इंद्रियों का वर्क नहीं है, खाली मन का वर्क है। ध्यान। देखो भगवान का एक गुण है सत्य संकल्प। अपहृत पापमा विजरो मृत्यु विशोको विजिघत्सो पिपासा सत्य कामा सत्य संकल्प है। आठ गुण होते हैं भगवान में, उनमें एक गुण है सत्य संकल्प। सोचा हो गया, करना वरना नहीं। संसार बन जाओ, ये बोले ना ना, सोचा। सो कामयत बहुश्याम प्रजा ये बस सोचा संसार बन गया, सोचा प्रलय हो गया। इसी प्रकार आपको भी ये भगवान ने पावर दी है। आपने सोचा भगवान मिल जाए, मिल गए। बस सोचा, अजी हमने सोचा ही नहीं अभी तक। नहीं, अभी हमको डाउट है, हमको भगवान थोड़े मिलेंगे। देखिए आप लोग भोजन करते होंगे जब, तो भोग लगाते होंगे राम को, कृष्ण को, जगन्नाथ जी को। ये भोग लगाने का मतलब क्या है? आप आइए, प्रसाद पाइए, तब आपका उच्छिष्ट मैं खाऊं। हम्म। तमाम मंदिरों में होता है, सारी इंडिया में, क्या दुनिया में, और अपने अपने घरों में भी होता है। और बहुत से लोग तो अपना कहीं भी बैठे रहे और कुछ भी खाना हो तो आंख बंद करके ध्यान कर लिया, भगवान तुम खाओ, और फिर उसके बाद खाए।
लेकिन क्या किसी व्यक्ति ने ये सोचा कि भगवान अवश्य खा रहे हैं? नहीं, सब नास्तिक, सब ढोंग करते हैं। क्यों जी? जब आपने आंख बंद किया कि श्याम सुंदर खा रहे हैं, अब चावल खा रहे होंगे, अब दाल खा रहे होंगे, अब खीर खा रहे होंगे, अब पूड़ी खा रहे होंगे, और आंख खोला तो क्या देखा? कहाँ खाया है? नहीं। क्यों? अरे खाएंगे थोड़े है, तो मैंने ऐसे आंख बंद कर लिया था। यानी आपको ये विश्वास है कि नहीं खाएंगे, तो भगवान कहते हैं फिर हमारा ठेंगा खाए। जब तुमको विश्वास ही नहीं तो मैं क्यों खाऊं? जाओ, तुम हमको बेवकूफ बनाना चाहते हो मंत्र पढ़ करके। है पानी छोड़ दिया, नाभ्यासीदंतरिक्षम सूर्य आत्मा। अरे क्या बोल रहे हो? मंत्र काहे के लिए? भगवान को बुला रहे हैं। अरे पर तुमको तो विश्वास है ही नहीं कि वो आके खाएंगे, वरना आंख खोलने के बाद एक बार तो आंसू बहा देते, हाय आज कुछ नहीं खाया श्याम सुंदर ने। एक बार नहीं आंसू बहाया आप लोगों ने। इसका मतलब आपको पक्का विश्वास है पहले से कि वो नहीं खाएंगे। तो इसलिए जब आप ये निश्चय किए हैं वो नहीं मिलेंगे, तो वो कहते हैं ठीक है भाई, नहीं मिलना है तुम्हारे विचार में तो हम नहीं मिलेंगे। देखिए, आप सबको मालूम है आपके हृदय में भगवान बैठे हैं, रोज समझाते हैं कृपालु और अनंत संत और आपके घर वाले भी सब सबके हृदय में बैठे हैं श्याम सुंदर। उसके आइडियाज नोट करते हैं। हर मजहब में एक बात कही गई है, कुरान में भी, बाइबल में भी, लेकिन इसको प्रैक्टिकल मानने वाले कितने लोग हैं? आप लोग जो बैठे हैं इसमें एक भी नहीं है।
तो फिर बाहर वाले क्या होंगे? जो घर छोड़कर आप लोग यहाँ साधना करने आए हैं, जब आप तक में ये विश्वास नहीं है, नहीं जी है क्यों नहीं, हम जानते हैं, जानते न हो, मानते नहीं हो। सदा सर्वत्र रियलाइज करें, महसूस करें, अनुभव करें, हमारे साथ है, हम दो हैं, हम दो हैं, हम दो हैं, एक हम, एक हमारा बाप, एक हम, एक हमारा पालक। इसका अभ्यास नहीं किया आपने कभी। सुना है, याद है, या कभी कभी रियलाइज करते हैं, कभी कभी। अन्यथा आप अगर रियलाइज करते एक मिनट को भी, तो आपको कितनी बड़ी फीलिंग होती जो खरबपति को भी नहीं हो सकती। एक गरीब एकदम खरबपति बन जाए, हाँ मैं खरबपति हूं। अब अनंत कोटि खरबपति जिसके आगे जीरो है, वे श्याम सुंदर हमारे हृदय में है। रोम रोम आपका खड़ा हो जाए आनंद में, लेकिन फीलिंग नहीं है। आप धोखा देते हैं आत्मा को, लोगों को, अपने आप को। तो रूप ध्यान करने का मतलब वे सदा हमारे साथ हैं। अस्तित्वोपलब्धस्य तत्व भाव प्रसीदति, वेद कहता है अगर कोई अपने साथ सदा सर्वत्र भगवान को रियलाइज करे तो उसे कुछ और करना धरना नहीं है, हो गई भगवत प्राप्ति, उसको हो गई। कौन सिद्धि कि बिनु विश्वासा, बिनु विश्वास भक्ति नहीं ते ही बिनु द्रवहि न राम।
प्रतीत होना, विश्वास होना भीतर से। जैसे मैं को आप अनुभव करते हैं हर जगह हमेशा, मैं मैं, जो मैं कलकत्ता में था वही मैं यहाँ हूँ, जो मैं कल सो रहा था वही मैं यहाँ हूँ, वही मैं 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 मैं, हर जगह मैं। तो उस मैं के साथ मेरा भी लगा दो हर जगह हमेशा, तब तुम आस्तिक कहलाओगे। आस्तिक दस मिनट को नहीं, दस घंटे को नहीं, पौने चौबीस घंटे को नहीं, सदा। मैं को सदा महसूस करते हो ना, यहाँ तक कि जब मन भी नहीं रहता गहरी नींद में, तब भी मैं को आप रियलाइज करते हैं, मैं मैं, और सब कुछ जीरो, मैं मैं मैं। जब सो के उठे, मैं बड़े आ सुख से सोया, मन मन कोई नहीं था, मैं अकेला था। तो मैं के साथ साथ भगवान को मानना, अनुभव करना, स्वीकार करना, ये आस्तिकता है। तस्याभिध्यानात, उसका ध्यान करो, वो मिल जाएगा। वेद कह रहा है, श्वेताश्वतरोपनिषद पहले अध्याय का दसवां मंत्र, अभिध्यानात, सदा ध्यान करो, वो मिल जाएगा। करना वरना कुछ नहीं है, मन से ध्यान करो, मन मन मन। आंख ध्यान नहीं करती, कान ध्यान नहीं करता, नासिका ध्यान नहीं करती, रसना ध्यान नहीं करती, त्वचा ध्यान नहीं करती, केवल मन ध्यान करता है। ये इंद्रियां न भी हो तो भी मन काम करता है, और इंद्रियां हो तो भी मन काम करता है। देखो, इस समय आप लोग जो काम करते हैं उसमें इंद्रियां साथ में है ना, कान आपका सुन रहा है, मन उससे संयुक्त है।
लेकिन जब आप सो जाते हैं और सपना देखते हैं तो खाली मन होता है, आंख तो रजाई में बंद है, कोई इंद्रिय काम नहीं करती, लेकिन मन सब काम कर लेता है, देखता है, सुनता है, सूंघता है, रस लेता है, स्पर्श करता है। उस समय आप ये नहीं महसूस करते कि ये सपना देख रहा हूं ना, फैक्ट। जैसे फैक्ट में आप देख रहे हैं कि ये फैक्ट है, ऐसे सपने में भी आप रियलाइज करते हैं ये सब फैक्ट मैं देख रहा हूं। यानी मन में सब इंद्रियां हैं, इंद्रियों में मन नहीं है। मन कहीं और जगह चला गया, अब इंद्रियां कुछ नहीं कर सकती। एक बार जगन्नाथ जी की रथ यात्रा निकल रही थी, लाखों आदमी रथ यात्रा में रहते हैं, तमाम हल्ला गुल्ला मचता है, जय बोली जाती है। लेकिन एक चित्रकार चित्र बना रहा था, उसने कुछ न सुना न देखा, चित्र में ही लगा रहा। तो स्वामी रामकृष्ण परमहंस उधर से जा रहे थे, तो उन्होंने कहा क्यों भैया इधर से रथ यात्रा कितनी दूर निकल गई, तुमने देखा होगा? कहे नहीं बाबा मैंने नहीं देखा। तो पड़ोसी दुकानदार ने कहा क्यों रे महात्मा से झूठ बोलता है, अभी अभी तो इतना बड़ा जुलूस गया। रामकृष्ण परमहंस वहीं दुकान पर बैठ गए और समाधि लगाकर देखा कि ये झूठ बोल रहा है कि सच। पता लगा लिया ये सच बोल रहा है। ये इसका मन चित्र में ऐसा लगा हुआ था कि इसने कुछ देखा सुना नहीं। तो मन अगर और कहीं चला जाए तो इंद्रियां कुछ नहीं अनुभव कर सकती, न सुन सकती हैं, न देख सकती हैं, न सूंघ सकती हैं, कोई वर्क नहीं कर सकती। मन आएगा तो इंद्रियां काम करेंगी और इंद्रियां न भी रहेंगी तो मन काम करता है। सपने में आप लोगों का अनुभव है। तो मन से चिंतन करो, बस वेद कह रहा है। अर्जुन गीता आई, ये भी भगवान का वाक्य। तस्मात् सर्वेषु कालेषु मां मनुस्मर युद्ध च, तू सदा मेरा स्मरण कर, स्मरण कर। कीर्तन उर्तन कुछ नहीं, पूजा उजा कुछ नहीं।
माम अनुस्मर, स्मरण मन का काम है। गीता आठवें अध्याय का सातवां श्लोक। अनन्याश्चिंतयन्तो माम ये जना पर्युपासते। गीता, चिंतन अनन्य चेता सततम जो माम स्मरति नित्यशः, नित्य मेरा स्मरण करे। ये तो सर्वाणि कर्माणि मैं संन्यास मत परानन्य योगेन माम ध्यायंत, मेरा ध्यान करता है जो। बस चिंतन, ध्यान, स्मरण, यही भक्ति है। ठाकुर महाशय ने लिखा है, मनेरो स्मरण प्राण, मन के द्वारा भगवान का स्मरण करना ये प्राण के समान है। और मुंह से बोलना, कान से सुनना, हाथ से पूजा करना, ये सब तो फिजिकल है। इंद्रियां हैं, ठीक है, इनको भी लगाए रहो, लेकिन ये उपासना नहीं है। तो मन से स्मरण करना, हर शास्त्र वेद एक स्वर से कहता है, ध्यानाच वेदांत ब्रह्म सूत्र पहले अध्याय के चौथे पाद का आठवां सूत्र। ध्यान करो, ध्यान करो, और कीर्तन वगैरह करो तो भी ध्यान करो। तो रूप ध्यान करना, यही भक्ति, यही उपासना, यही पूजा, यही पाठ, यही सब कुछ है। और उसी के विषय में हम लोग लापरवाही बरतते हैं। आप लोग दिन भर कीर्तन करते हैं, मैं नोट करता हूं, दुख होता है मुझे देख करके। एक घंटा भी आप लोग दिन भर में प्रयत्न नहीं करते रूप ध्यान करने का। प्रयत्न तो करो, माना कि एकदम रूप ध्यान नहीं बन जाएगा। भगवान का सिर बना तो पैर नहीं बना, पैर बना तो आंख नहीं बनी, आंख नहीं तो नाक नहीं, ऐसा होगा पहले, लेकिन अभ्यास करने से होगा। अर्जुन ने भगवान से कहा, चंचलम मे मनः कृष्ण प्रमाथि बलवद दृढ़म।
मन बहुत चंचल है, बड़ा बलवान है महाराज, आपको क्या पता, मायाबद्ध जीवों से पूछो। भगवान ने कहा नहीं पता है मुझे। <laughs> असंशयम महाबाहो मनो दुर्निग्रहम चलम, मैं जानता हूं कठिनता से मन बश में होता है, लेकिन बश में करने की जरूरत ही नहीं है। तू मुझ में लगा दे, बस बस में करने के चक्कर में ना पड़ो, बस में नहीं होगा किसी के, वो बड़ा भयंकर भूत है। अगर तुम कहो कि अमुक मां से, बाप से, बीबी से मन हट जाए, अच्छा करो अभ्यास, अमुक से हट जाए, अमुक अमुक, ध्यान तो आ गया उसका, तो हटेगा कैसे? तुम तो पहले उसका ध्यान कर रहे हो, हटे हटेगा नहीं ऐसे। उसी मां में, उसी बाप में, उसी वस्तु में श्याम सुंदर को खड़ा करो, ये बीमारी लगा दो हर एक के पीछे। जहां कहीं तुम्हारा मन जाए वहीं पर श्याम सुंदर को खड़ा करो। ये नंदपूत का भूत इतना भयानक है, एक बार लग जाए तो फिर सूरदास चैलेंज करते हैं, हृदय ते जब जाहुगे मर्द बताऊंगो तो तुम भगवान बनते हो, निकल जाओ हृदय से तो जाने। एक बार बस पकड़ में आ जाए फिर नहीं छूटने वाला। तो वो जो एक बार पकड़ में आ जाए का अभ्यास करना है आपको, वो परिश्रम है, उसमें परिश्रम पड़ेगा। और हर परिश्रम में पहले निराशा सी आती है। आप लोग भूल गए, जब आप लोग पैदा हुए थे तो महीनों करवट बदलना भी नहीं जानते थे। कितना कष्ट हुआ होगा आपको, भूल गए आप। हट्टा कट्टा एक पहलवान अगर तीन चार दिन अस्पताल में बिना करवट के ऑपरेशन करने के बाद डॉक्टर सुला दे तो कहता है मर गए, ऐसे बोलता है पहलवान। और इतना कोमल शरीर और बेचारा करवट नहीं ले सकता, चेष्टा करता रहता है, ऐसे ऐसे करता रहता है, लेकिन प्रयत्न नहीं छोड़ता। कोई गुरु नहीं है सिखाने वाला कि मम्मी ने कहा कि बेटा ऐसे किए जा।
अपने आप करता है। और एक दिन करवट ले लिया, अब हिम्मत आ गई, अब फिर कोशिश करता है, पचास बार तो एक करवट फिर ले लिया। अब इसी प्रकार दस बार में, फिर पांच बार में, फिर दो बार में, फिर बार बार करवट लेने लगा। अब उसकी इच्छा होती है कि ये मम्मी पापा, ये आदमी सब बैठे हैं, हम भी ऐसे बैठे हैं, लेकिन कैसे बैठे हैं, बैठा तो जाता नहीं। तो माँ उसको पकड़ के बिठाती है, वो गिर पड़ता। फिर माँ बिठाती है, संभल, हाँ जरा संभाल, कांपा, फिर गिर गया। लेकिन फिर बैठने लगा अभ्यास करके। इसी प्रकार खड़ा होने लगा, इसी प्रकार चलने लगा, इसी प्रकार दौड़ने लगा, और पिछला सब भूल गया। अगर पिछला याद होता तो आज भगवत विषय में ये न कहता कि महाराज जी मन नहीं लगता। अरे कहा तेरा मन लग गया अपने आप। हर जगह तूने अभ्यास किया है, बहुत बड़ा अभ्यास किया है, तब काम हुआ है। एक एलएलबी पास करके जब खड़ा होता है जज के सामने तो पैर कांपता है पहले दिन, फिर दूसरे दिन और हिम्मत हुई, फिर और हुई, फिर नहीं है कानून याद तो ऐसे ही पट्टी पढ़ा रहा है जज को, फिर डरता नहीं, हिम्मत हो गई उसकी। टीचर लोग पढ़ाने जाते हैं बच्चों को, पहले दिन टीचर की क्या हालत होती है। तो सब काम आप लोगों ने अभ्यास से किया है, साइकिल चलाया हो, कार चलाया हो, कुछ भी किया हो, अभ्यास से हुआ है। इसी प्रकार ये ध्यान करना भी अभ्यास से होगा। हमको भगवान का ध्यान करना है, उसके साथ साथ फिर कीर्तन नंबर दो है। नवधा भक्ति में नंबर एक स्मरण, नंबर दो कीर्तन। कीर्तन माने क्या? केवल रूप ध्यान करेंगे तो हमारा मन बार बार बाहर जाएगा, हम बोर हो जाएंगे। इसलिए भगवान की लीला भी साथ में हम गाते रहें या सुनते रहें या सोचें। अब श्याम सुंदर देखो श्रृंगार कर रहे हैं, अब देखो ये रास में जा रहे हैं, अब ये जल विहार कर रहे हैं, तो मन जल्दी लगेगा। और इतने दयालु हैं, देखो पूतना ने जहर पिलाया, उसको लोक दे दिया।
ये सब गुण। तो इन सबको साथ लेकर चलेंगे तो जल्दी मन का लगाव होगा। एक बार लगाव करने के लिए तमाम मसाला चाहिए। अब लग गया, फिर तो केवल रूप ध्यान कर सकेंगे। फिर ज़रूरत नहीं है तमाम चीज़ों की। तो इस प्रकार अभ्यास करने से मन लगने लगेगा। लगाते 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 लगने लगेगा। अब आया लगना, माने नेचुरलिटी। पहले शौक से सिगरेट पिया, आह, साहब दिखाई पड़े, जेंटलमैन। फिर पकड़ लिया सिगरेट ने, अब बेटा पियो, नहीं तो हम टेंशन पैदा करेंगे तुमको। अब वो रहा नहीं जाता। सिगरेट के बिना, चाय के बिना, शराब के बिना, वो लग गई बीमारी। जड़ वस्तु की बीमारी जब लग जाती है और आप कहते हैं शराब नहीं छोड़ सकते, बीबी छोड़ देंगे, बाप छोड़ देंगे, तो भगवान का भूत जब लग जाए तो वो कहाँ छोड़ने वाला है। वहां तो आनंद सिंधु है, आनंद मिलेगा वहां तो। इसलिए अभ्यास के द्वारा ही काम बनेगा। गुरु अपना काम करता है, करेगा। भगवान अपना काम करता है, करेगा। उसको तुम राय दो या कहो, कोई आवश्यकता नहीं है, अपना काम करो।